जय हिंद, नमस्कार साथियों, VIHANSH INSTITUTE के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। लंबे समय के बाद मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा मुख्य परीक्षा 2020 का रिजल्ट घोषित किया गया। यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं उन सबको सबसे पहले ढेर सारी शुभकामनाएँ। अब मुख्य परीक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात आपका यहाँ पर साक्षात्कार होगा, जिसमें उसके पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज mppsc को भेजने होते हैं और उसके द्वारा ही क्या होता है, आपका फिर साक्षात्कार होता है। तो यहाँ पर लोक सेवा आयोग के द्वारा कुछ फॉर्म दिए जाते हैं, जैसे DAF form, जिसे डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म कहा जाता है, अनुप्रमाणन पत्र होता है, साथ ही उपस्थिति पत्रक होता है। तो ये सभी फॉर्म को क्या करना होता है, आपको भरना होता है। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में हम डीएएफ के बारे में जानेंगे कि डीएएफ में जो जो पॉइंट दिए गए हैं उसे किस प्रकार से भरना है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि जो आपका 50 से 60% जो आपका साक्षात्कार होगा वो डीएएफ से ही कंप्लीट हो जाता है कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, आपका नाम क्या है, आपका पता क्या है, पता के साथ साथ आपकी हॉबी क्या है, ये सभी पर आधारित क्या है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम क्या करेंगे कि डीएएफ का फॉर्म डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे जो <clears throat> आपका जो फॉर्म होगा वो किस प्रकार से भरा जाएगा और क्या-क्या मूलभूत बातों का आपको इसमें ध्यान रखना है। ठीक है, तो इस तरीके से आपका यहाँ पे जो स्क्रीन में दिख रहा है, इस तरीके से आपका क्या होगा, व्यक्तिगत विवरण पत्रक मतलब DAF form होगा और उसको आपको भरना है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं फॉर्म को कि कैसे भरा जाए। तो यहाँ पे लिखा है कि आपका आवेदक का व्यक्तिगत विवरण पत्रक मतलब छह प्रतियों में, ठीक है, तो जो आपका ये DAF form होगा वो आपको छह प्रतियों में भेजना है। जैसे आपने मान लीजिए यहाँ पर डीएएफ का फॉर्म भरा और डीएएफ का फॉर्म भरने के बाद आपको यहाँ पर इसकी पांच फोटोकॉपी एक्स्ट्रा करानी है। ठीक है, तो क्या चीज है यहाँ पर आपका एक मूल प्रति हो जाएगी, एक मूल प्रति हो जाएगी और उसके बाद बाकी पांच क्या होगा, फोटोकॉपी हो जाएँगी। ठीक है, तो ये चीज है। लेकिन यहां पर एक नोट दिया गया है कि इस प्रपत्र को आवेदक स्वयं ही भरे, साथ ही साथ जो पांच फोटोकॉपी कराने के पश्चात प्रत्येक प्रति पर पृथक पृथक हस्ताक्षर करे। तो जब आप ये फॉर्म देखेंगे तो फॉर्म में आपको दो हस्ताक्षर करने हैं, एक आपको पहले पेज में ही है और एक आपको लास्ट पेज में हस्ताक्षर करने हैं। लेकिन यहाँ पर क्या रख, याद रखना है कि जब आप इसकी मूल प्रति भर लें उसके पहले आप सिग्नेचर नहीं करेंगे। ठीक है, सिग्नेचर आपको कब करना है, सिग्नेचर आपको फोटोकॉपी कराने के बाद करना है, क्योंकि यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात लिखी है कि पृथक पृथक ही हस्ताक्षर करने हैं। तो जब फोटोकॉपी करा लें, फोटोकॉपी आपको छह प्रतियां करानी है, छह प्रतियां कराने के पश्चात आप यहाँ पर सभी फॉर्म में अपने हाथ से क्या करें, सिग्नेचर कर दें। तो ये आपको याद रखना है, नहीं तो आपको क्या है दोबारा फॉर्म भरना पड़ सकता है, आपको सिग्नेचर डायरेक्ट ही करना है। ठीक है, फिर यहाँ पे चलिए पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं कि पहला पॉइंट है यहाँ पे आवेदन क्रमांक। ठीक है, तो जैसे आवेदन क्रमांक तो हमारे पास दो होते हैं, एक आपका प्री का आवेदन क्रमांक होगा और एक आपका मेंस का आवेदन क्रमांक होगा।
तो यहाँ पर जो पूछा गया है आवेदन क्रमांक, वो आपका आवेदन क्रमांक मुख्य परीक्षा का लिखना है और मुख्य परीक्षा का जो आवेदन क्रमांक होगा वो एम से स्टार्ट होता है, ठीक है, एम से स्टार्ट होगा। आपके आपने जब मुख्य परीक्षा का फॉर्म भरा होगा तो मुख्य परीक्षा के फॉर्म में आपको वो आवेदन क्रमांक मिल जाएगा, ठीक है। तो आवेदन क्रमांक एम से स्टार्ट होगा, उसके बाद कुछ डिजिट रहेंगी तो वो आप लिख दीजिएगा, है ना, जो आपके आवेदन क्रमांक में दिए होंगे। इस तरीके से आप अपना आवेदन क्रमांक लिखेंगे। फिर दूसरे पॉइंट में लिखा है पंजीयन क्रमांक या रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर दूसरे पॉइंट में क्या है, रोल नंबर लिखना है। तो रोल नंबर भी आपको यहाँ पर मुख्य परीक्षा का रोल नंबर लिखना है, ठीक है, प्री का रोल नंबर मत लिखिएगा। तो यहाँ पे आपको मुख्य परीक्षा का रोल नंबर हो जाएगा इस ब्लैंक पॉइंट पे। उसके बाद लिखा है तीसरे पॉइंट पर साक्षात्कार तिथि। अब यहाँ पे जो साक्षात्कार तिथि है वो लोक सेवा आयोग के द्वारा आपको बाद में प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये वाला जो थर्ड पॉइंट है आपका, यहाँ पर आपको ब्लैंक छोड़ना है, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी नहीं लिखेंगे क्योंकि अभी जब आप फॉर्म सबमिट करेंगे उसके पहले आपको तारीख नहीं मिलती है, तो यहाँ पे आपको कोई भी तारीख नहीं लिखनी है। समझ में आया? तो यहाँ पे साक्षात्कार तिथि में आपको क्या करना है, ब्लैंक छोड़ना है। उसके बाद लिखा है विज्ञापन क्रमांक और दिनांक। अब ये विज्ञापन क्रमांक और दिनांक कहाँ से मिलेगा? तो जब आपने जो 2020 का नोटिफिकेशन जारी होता है, जब आपका विज्ञापन जारी होता है, तो उस विज्ञापन के सबसे ऊपर आपको विज्ञापन क्रमांक मिल जाएगा और जिस तारीख को वो नोटिफिकेशन आया है उसकी तारीख मिल जाएगी। समझ में आया? तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर विज्ञापन क्रमांक लिखना है और विज्ञापन क्रमांक के बाद उसकी तारीख लिखनी है। समझ में आई? तो चौथे पॉइंट में आपका क्या हो जाएगा, विज्ञापन क्रमांक और दिनांक, जो आपको कहां मिलेगा, जो आपको मिलेगा 2020 जो मुख्य 2020 का जो नोटिफिकेशन आया होगा प्री का, उस तरीके से आपको यहाँ पर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा ये विज्ञापन क्रमांक और दिनांक। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया है, पांचवा पॉइंट, परीक्षा का नाम, ठीक है। तो कौन सी परीक्षा थी ये, तो यहाँ पे आप लिखेंगे राज्य सेवा परीक्षा, राज्य सेवा परीक्षा, राज्य सेवा परीक्षा 2020, 2020, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। तो राज्य सेवा परीक्षा आपने लिख दिया, तो यहाँ पे आपका पांचवा पॉइंट हो गया। छठवें पॉइंट में क्या बोला है कि आवेदित पद का नाम, मतलब आप किस पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, समझ में आया? तो जैसे यहाँ पे आपको, जैसे आपने जैसे कोई मान लीजिए नया होगा, ठीक है, किसी का कुछ सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है कि यहाँ पे लिखना है विज्ञापन में वर्णित, विज्ञापन में वर्णित समस्त पद, ठीक है, समस्त पद। और सेकंड पॉइंट विभाग का नाम, तो यहाँ पे लिखेंगे विज्ञापन, विज्ञापन में वर्णित समस्त विज्ञापन में वर्णित समस्त विभाग, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि आवेदित पद का नाम क्यों लिखा है, तो जैसे मान लीजिए कई लोग सेलेक्ट हो जाते हैं, जैसे मान लीजिए कोई नायब तहसीलदार है, अब उसको क्या है उसके ऊपर के पद ही चाहिए, है ना, तो कई बार वो पद क्या है मेंशन कर देते हैं, इसलिए यहाँ पर लिखा है। लेकिन जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, किसी भी पद पर नहीं है, तो वो यहाँ पर विज्ञापन में वर्णित समस्त पद लिख सकते हैं। पर इन दोनों पॉइंट में, छठवें और सातवें पॉइंट में कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है कि जैसे आपको पता होगा कि यहाँ पर कुछ पदों के लिए हाइट की रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर पुरुषों के लिए और 155 सेंटीमीटर महिलाओं के लिए हाइट रिक्वायर्ड है, ठीक है। अब जिस जिनकी हाइट इनसे कम होती है तो वो क्या करते हैं, वो कुछ पद के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। जैसे मान लीजिए चार ऐसे फॉर्म है, चार ऐसे पद हैं, डीएसपी का हो गया, आबकारी का हो गया, परिवहन का हो गया और जेल अधीक्षक का हो गया। ये चार ऐसे पद हैं जिसमें हाइट की क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है। तो वो क्या होंगे, वो एलिजिबल तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन यहाँ पे आप मेंशन नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप मेंशन मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर जब आपको प्रेफरेंस भराया जाएगा तो वहां पर जब आप एलिजिबल नहीं होंगे उस पद के लिए तो वहां पे आप उसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ लिखने की आवश्यकता नहीं है। समझ में आई इतनी चीजें। तो छठवां और सातवां पॉइंट है, यहाँ पे आप सीधे विज्ञापन पे वर्णित समस्त पद और विज्ञापन पे वर्णित समस्त विभाग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप प्रेफरेंस भरेंगे तब आप वहां पे उन पदों को छोड़ देंगे जिसमें हाइट की रिक्वायरमेंट है और आप अगर फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं उसको, तो समझ में आया। तो यहाँ पे ये चीजें हो जाएंगी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि यहाँ पे क्या पूछा है, आ, ये सात पॉइंट तक हो गया ना। अब आठवें पॉइंट पे पूछा है आवेदक का नाम, ठीक है। तो जो भी आवे, आवेदक होंगे, जैसे आप फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप अपना हिंदी में नाम लिखेंगे, बोला गया हिंदी में लिखिए और अंग्रेजी में लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना हिंदी में नाम लिखिएगा और यहाँ पे अंग्रेजी में नाम लिखिएगा। जैसे जो व्यक्ति यहाँ पर हिंदी में फॉर्म भर रहे हैं वो पूरा फॉर्म हिंदी में भरिएगा, और जो लोग इंग्लिश में भर रहे हैं वो इंग्लिश में भरिएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आप हिंदी में ही भरें कि इंग्लिश में ही भरें। लेकिन क्या होता है कि कई बार जब डीएएफ से इंटरव्यू होता है, अगर आपने पूरा फॉर्म इंग्लिश में भरा है, ठीक है, और आप इंटरव्यू हिंदी में भरे हैं, हिंदी में दे रहे हैं, तो उससे थोड़ा सा मतलब दिक्कत हो सकती है कि कई बार हो सकता है कि इंटरव्यूअर ने बोला कि भैया आपने पूरा फॉर्म डीएएफ जो है वो आपने इंग्लिश में भरा है, तो आप इंटरव्यू हिंदी में क्यों दें, और आप अगर इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं है तो थोड़ी बहुत क्या है वहाँ पे कुछ ऐसी छोटी बातों का ध्यान इसलिए रखना होता है कि आपका इंटरव्यू खराब नहीं हो, है ना। तो उस तरीके से यहाँ पे आप हिंदी में भरे इंग्लिश में भरे वो आपके ऊपर है, जिसमें भी आप कंफर्टेबल रहें। तो हिंदी और अंग्रेजी में क्या हो गया, आपका आवेदक का नाम हो गया, पिता और पति का नाम, तो यहाँ पे अपने पिता का नाम लिखिएगा, और जो भी मैरिड वुमेन है वो अपने पति का नाम लिख सकती हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे पिता और पति का नाम। उसके बाद आता है जन्म दिनांक। अब जन्म दिनांक में हाई स्कूल प्रमाण पत्र के आधार पर, ठीक है, हाई स्कूल प्रमाण पत्र के आधार पर यहाँ पे आपको क्या करना है, आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिएगा, ठीक है, तो वो लिख सकते हैं। उसके बाद जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिनांक है आपका zero one zero seven nineteen ninety five, ठीक है, ये हो गया। आप इस तरीके से यहाँ पर भर देंगे। तो शब्दों में लिखना है तो वहां पे ऐसा सीधे लिखेगा एक जुलाई, पूरा लिखेंगे यहाँ पर एक जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपना क्या भर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ भर सकते हैं। उसके बाद बोला है दिनांक, ग्यारहवां पॉइंट जो है आपका दिनांक एक, एक और बीस, ठीक है, एक, एक और बीस लिख के छोड़ दिया है कि आगे कौन सा ईयर रहेगा उस हिसाब से यहाँ पे ये फॉर्म, फॉर्म है। तो यहाँ पे आपका कौन सा है, यहाँ पे आपका क्या है, जो मुख्य परीक्षा हुई है वो 2020 की है, ठीक है। और यहाँ पे जो डेट पूछा जाएगा वो डेट आपको लिखनी है 2021 से, ठीक है। जो भी 20 वाले रहेंगे, जो भी 20 वाले फॉर्म भर रहे होंगे उन्हें 2021 के हिसाब से एक एक दो हज़ार इक्कीस को उनकी उम्र कितने वर्ष, कितने माह और कितने दिन की हो गई होगी वो चीज आपको यहाँ पर मेंशन करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर 21 ही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से और एक एक दो हज़ार इक्कीस में, में जो भी डिफरेंस आएगा, कितने दिन, कितने माह और कितने वर्ष के आप हो जाएंगे, वो यहाँ पर आप लिख दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाले पॉइंट में आ जाएगा। अब बारहवां पॉइंट आपका क्या दिया है कि जन्म स्थान, तहसील, जिला, राज्य का नाम, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जहां जन्म हुआ है वो लिख दीजिए, आपका जो भी पता हुआ हो, होगा उस हिसाब से, किस शहर है, किस तहसील में आता है, कौन सा जिला है और कौन सा राज्य है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट आप यहाँ पर क्या करेंगे, मेंशन कर देंगे। समझ में आया? तो ये आपका इस तरीके से ये फॉर्म यहाँ बारहवें पॉइंट तक आ गया है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर पूछा है तेरहवें पॉइंट पे, तेरहवें पॉइंट पे क्या पूछा है कि यदि आवेदक मध्य प्रदेश का निवासी है तो वो कितने वर्षों से निवास कर रहा है, ठीक है। या अगर आप यहाँ के क्या है मूल निवासी हैं तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर आप सीधे लिख सकते हैं जन्म से, ठीक है, जन्म से, है ना। तो आप यहाँ पे ये लिख दीजिएगा जन्म से। फिर आपका जो फोर्टीन, फोर्टीन पॉइंट है कि क्या आवेदक मध्य प्रदेश के घोषित आरक्षित श्रेणी का सदस्य है, यदि हाँ तो अपने वर्ग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अतिरिक्त पिछड़ा वर्ग अंकित करें तथा सक्षम प्राधिकारी द्वारा वांछित प्रपत्र जारी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि आपकी यहाँ पर जो भी कैटेगरी है, ठीक है, जो भी कैटेगरी है उस कैटेगरी में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है कि जैसे आप यहाँ पर अगर अनुसूचित जाति के हो गए या फिर आप अन्य पिछड़ा वर्ग, वर्ग के हो गए तो वो चीज़ आपको मेंशन करना है। और अगर यहाँ पर आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर सामान्य वर्ग के होंगे तो यहाँ पे आप सामान्य वर्ग भी लिख सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है, सामान्य वर्ग लिख सकते हैं। और फिर जारी प्रमाण पत्र, तो कोई प्रमाण पत्र तो होता नहीं है, तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, लागू नहीं, लागू नहीं, ठीक है, ये चीज हो जाएगी। लेकिन क्या होगा, लेकिन क्या होगा, यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा कि जैसे मान लीजिए कोई क्या है, कोई अनुसूचित जाति का है या अनुसूचित जनजाति का है, जैसे मान लीजिए कोई अनुसूचित अनुसूचित जाति का हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखेगा, अनुसूचित जाति लिखा होगा और उसको जो भी प्रमाण पत्र दिया हो गया होगा, जो उसकी जाति को निर्धारित करता है, ऐसा एक प्रमाण पत्र बनता है, तो उस प्रमाण पत्र में जारी प्रमाण पत्र क्रमांक आपको दिया होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे आर एस से चालू होता है, एक प्रमाण पत्र में सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में आपको क्या होगा, प्रमाण पत्र मिलेगा, उसमें स्लैश कर करके कुछ नंबर होंगे, ठीक है, वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, वो, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। और वो किस दिनांक को जारी हुआ, तो वो दिनांक आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। तो ये आपके जाति प्रमाण पत्र में आपको दोनों चीजें मिल जाएंगी, समझ में आया। और यहाँ पे क्या लिखा गया है कि क्या प्रमाण पत्र विधिवत समक्ष अधिकारी द्वारा जारी किया गया है, तो अगर यहाँ पर आपका प्रमाण पत्र जारी किया गया है तो यहाँ पे आप डायरेक्ट हाँ लिख देंगे, ठीक है, टिक मत लगाइएगा, या फिर टिक भी लगा सकते हैं और हाँ भी लिख दीजिएगा, दोनों चीजें कर सकते हैं। समझ में आया इतनी चीजें, तो ये चीज हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे अगला है कि आवेदक का वर्तमान डाक पता। अब क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जिनका वर्तमान डाक पता और दूसरा क्या, दूसरा जो पॉइंट है उसका स्थायी पता, इसमें हमें अंतर देखने को मिलता है। अब जैसे मान लीजिए जो भी अभ्यर्थी होंगे उनका अगर वर्तमान पता और स्थायी पता सेम है तो सेम लिख सकते हैं, लेकिन जैसे मान लीजिए कोई होता है ना कि कहीं पहले रह रहे हों, बाद में क्या हुआ इनका स्थान परिवर्तित हुआ और डाक पता, मतलब यहाँ पर क्या लिखा है वर्तमान डाक पता कि mppsc आयोग के या फिर आयोग के द्वारा या फिर कोई भी ऐसा पता जिससे वो आपको कुछ सेंड कर सकें, वो आपके गांव नहीं जाए। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि गांव में उनका कुछ डाक आता है तो वो आपको इंस्टेंट नहीं मिल पाता, तो इसलिए ये पूछा जाता है कि आप ऐसा पता दें जहां पे हम कुछ अगर आपको डाक भेजते हैं तो वो आपको त्वरित रूप से मिल जाए, ठीक है, इसलिए ऐसा बोला जाता है। तो जिनका भी वर्तमान पता और डाक पता अलग अलग है वो यहाँ पर डाक पता लिख सकते हैं, डाक पता लिख सकते हैं और आपका स्थायी पता लिख सकते हैं। तो ये दोनों चीजें क्या होंगी, ये दोनों चीजें आपको मेंशन करनी है, ठीक है। अगर दोनों अलग अलग है तो अलग अलग लिख दीजिए और अगर सेम है तो सेम लिख दीजिए, उसमें तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे आपको अपना स्थायी पता लिखना है। तो आप अपना स्थायी पता जिस जिले से हैं, जिस गांव से हैं, जो भी आप अपना एड्रेस लिखते हैं, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस लिखा है, ठीक है, तो वो एड्रेस आप, आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। फिर आपका मूल निवास स्थान पूछेगा, तो आपके मूल निवास प्रमाण पत्र में या निवास प्रमाण पत्र में जो आपका मूल स्थान है वो यहाँ पर आप क्या करिएगा, मेंशन कर दीजिएगा कि किस शहर, किस गांव से है या किस कौन से जिला में वो आता है, वो चीज़ लिख देंगे। फिर उसके बाद जो सोलहवां पॉइंट है आपका, सोलहवां पॉइंट में लिखा है आवेदक का आधार कार्ड नंबर, तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है, उसके हिसाब से बनाया गया है। फिर पूछा गया है सत्रहवें पॉइंट पर आवेदक का ईमेल आईडी। अब ईमेल आईडी क्या होगा यहाँ पर कि जैसे नॉर्मल ईमेल आईडी लिखना है आपको, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि उनका, उनका ईमेल आईडी हो गया रॉकी zero zero seven at the rate, है ना। तो इस तरीके के ईमेल एड्रेस आपको नहीं लिखने हैं, ठीक है। आप अपना नाम के आधार पर सर्च कीजिए कि नाम के नाम के बाद कुछ डिजिट लगी हो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि कई ऐसे जो ईमेल है नहीं मिलते हैं हमको डायरेक्ट नाम पे, तो वो वाली दिक्कत मान सकते हैं। लेकिन जैसे रॉकी हो गया, जेम्स बॉन्ड हो गया, इस तरीके के आपको यहाँ पर ईमेल आईडी नहीं लिखनी है, ठीक है। तो ये आपका सेवेंटी पॉइंट हो गया। उसके बाद आवेदक का मोबाइल नंबर, ठीक है, तो यहाँ पे आप अपना दो मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लिख सकते हैं। समझ में आ गया? तो ये चीजें हो गई, इतनी चीजें समझ में आ गई कि इस तरीके से आपको कहाँ कहाँ क्या भरना है। उसके बाद आपका पॉइंट पॉइंट नंबर 19 है, ये यहाँ से आपका क्या होगा, आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ से स्टार्ट होगा कि क्या आपने क्या क्या पढ़ा है, किस किस तरीके की चीजें की हैं। समझ में आया? तो ये पॉइंट आप अच्छे से समझिएगा कि यहाँ पर आपको क्या क्या भरना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको दिया गया है, यहाँ पे आपको क्या लिखना है, देखिए यहाँ पे पॉइंट देख लीजिएगा, परीक्षा का स्तर, कौन सा बोर्ड या विश्वविद्यालय था, आपको वो चीज लिख देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बोर्ड और विश्वविद्यालय, अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण करने का वर्ष और दिनांक, ठीक है, श्रेणी और प्राप्तांक प्रतिशत में, परीक्षा के विषय कौन कौन से थे, शैक्षणिक संस्था का नाम और अभियुक्ति या संलग्न क्रमांक, ये इतने पॉइंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। समझ में आया इतनी चीजें? तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखिएगा कि यहाँ पर क्या पूछा है, हाई स्कूल बोला गया है, है ना, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट मतलब हायर सेकेंडरी। तो सबसे पहले यहाँ पर जो आपका यहाँ पर जो भी बोर्ड होगा, जैसे मध्य प्रदेश का क्या है, मध्य प्रदेश का MPPSC, ठीक है, जो भी एमपी बोर्ड से पढ़े हैं वो क्या लिखेंगे यहाँ पर, वो लिखेंगे यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा मंडल, माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल, ठीक है। यहाँ पे क्या मेंशन करेंगे वो, जिन्होंने एमपी बोर्ड से पढ़ा है वो क्या लिखेंगे, माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल मध्य प्रदेश। और जिन्होंने सीबीएसई से पढ़ा है, ठीक है, सीबीएसई से पढ़ा है वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सीबीएसई डाल देंगे। फिर यहाँ पे अगला है कि यहाँ पे अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण करने का वर्ष और दिनांक, तो आपने ये परीक्षा कब पास की है वो चीज लिखेंगे, ठीक है, और किस तारीख को पास की। तो जैसे मान लीजिए जब आप टेंथ का रिजल्ट देखेंगे तो उस रिजल्ट में लास्ट में आपको उत्तीर्ण करने का दिनांक लिखा होगा, ठीक है, आपको अपने मन से नहीं लिखना है, वो आपको टेंथ की यहाँ पर जो दिनांक होगा, जो दिनांक होगा वो आपको कहाँ मिल जाएगा, टेंथ की मार्कशीट पे, ठीक है, मार्कशीट में आपको ये चीजें मिल जाएंगी। समझ में आया? तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है कि किस वर्ष में उत्तीर्ण किया और वो दिनांक आपको मार्कशीट में मिल जाएगी, तो वहां से उठा के लिख दीजिएगा। उसके बाद श्रेणी और प्राप्तांक, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपने किस श्रेणी में पास किया है, तो प्रथम श्रेणी में पास, पास किया है तो आप यहाँ पे प्रथम श्रेणी लिख देंगे, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आपका परसेंटेज डाल देंगे कि कितने परसेंटेज आपके आए थे।
ठीक है, तो ये परसेंटेज हो गया, ये चीजें हो गई। फिर पूछा गया परीक्षा का विषय, तो जब भी आपका जो टेंथ का मार्कशीट होगा उस टेंथ के मार्कशीट में आपके जितने भी विषय हैं वो सारे विषय आप यहाँ पर क्या करेंगे, मेंशन करेंगे। जैसे गणित हो गया, विज्ञान हो गया, सामाजिक विज्ञान हो गया, है ना, उसके साथ साथ संस्कृत हो गया, हिंदी हो गया, जो भी सब्जेक्ट आपको मार्कशीट में है वो आप लिख दीजिएगा। शैक्षणिक संस्था का नाम, तो आपने किस स्कूल से पास किया है उस संस्था का नाम यहाँ पर लिख देंगे। जैसे मान लीजिए किसी ने सरस्वती स्कूल से पढ़ा है, ठीक है, तो सरस्वती शिशु विद्या मंदिर या सरस्वती विद्या मंदिर, जो भी आपका स्कूल का नाम होगा वो लिख सकते हैं। और अभियुक्ति और संलग्न क्रमांक, ये इसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि यहाँ पे क्या लिखना है, तो याद रखिएगा यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर आपको जो टेंथ का मार्कशीट होगा उसके मार्कशीट के सबसे ऊपर आपको एक सीरियल नंबर दिया होगा, ठीक है, सीरियल नंबर ही आपको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, सीरियल नंबर लिखना है। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, ये आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट या फिर आपका जो डिग्री होगा कॉलेज का वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे, वो आपके सीरियल नंबर पे सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। समझ में आया? सेम एज क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा अगला आपका हायर सेकेंडरी, ठीक है, तो हायर सेकेंडरी में आपको सेम लिखना है, किस बोर्ड से पास हुआ, पास किया, किस वर्ष पास किया, और जो डेट होगी दिनांक वो आपको उसमें मार्कशीट में मिल जाएगी। सेम एज क्या क्या सब्जेक्ट थे, किस संस्था से पास किया, वो चीज लिखना है, तो सेम वहां पे हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो मेन है अनिवार्य शैक्षणिक अर्हताएं हैं कि स्नातक, आपने स्नातक कहाँ से किया, तो वो उसका बोर्ड क्या था। जैसे मान लीजिए किसी ने इंजीनियरिंग करी तो उसका बोर्ड रहा होगा आरजीपीवी बोर्ड रहा होगा, या जो भी बोर्ड से उसने पास किया वो लिख देंगे। सेम यहाँ पर किस वर्ष पास किया वो लिखना है, पासिंग ईयर लिखना है, ठीक है, आपको एंट्री ईयर नहीं लिखना है। जैसे आपने 2020 में पास किया, 2018 में पास किया, जो भी वर्ष रहा होगा वो वर्ष आप मेंशन करेंगे, दिनांक मेंशन कर देंगे, वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। कितना परसेंटेज आया, सीजीपीए जो भी जैसा भी दिया होगा आपका परसेंटेज के फॉर्म में लिख दीजिए, कौन सा श्रेणी आया वो लिख देंगे, है ना, कौन कौन से सब्जेक्ट थे, ठीक है। तो सब्जेक्ट में आपको जैसे यहाँ पे बहुत सारे लोगों को दिक्कत जाती है कि सब्जेक्ट क्या लिखें, क्योंकि सब्जेक्ट तो क्या है इंजीनियरिंग में बहुत सारे रहते हैं ना, एक सब्जेक्ट तो रहेगा नहीं। तो यहाँ आप जिस चीज से पास किए हैं, ठीक है, क्या होगा, क्या बोला गया यहाँ पे परीक्षा का विषय, तो परीक्षा का विषय में यहाँ पे लिखेंगे, जैसे मान लो कोई इंजीनियर है तो आप वहां पे लिखेंगे bachelor of engineering from this branch, ठीक है। जैसे कोई सिविल इंजीनियर है, कोई computer engineer, computer science engineer है, तो वो चीज आप मेंशन कर सकते हैं। और भी जिस फील्ड से, जैसे किसी ने कंप्यूटर साइंस से बीएससी किया हो तो वो चीज आप मेंशन कर देंगे यहाँ पर, समझ में आया। उसके बाद आपको यहाँ पर कि नेक्स्ट जो रहेगा वो आपका क्या रहेगा, शैक्षणिक संस्था आपने कौन से कॉलेज से किया है, और साथ ही साथ आप क्या लिख देंगे लास्ट में कि वो उसका संलग्न क्रमांक जो सीरियल नंबर आपकी डिग्री में लिखा होगा, ठीक है, तो वो वहां से आपको मिल जाएगा। फिर मान लीजिए किसी ने पीएचडी करा है तो आप यहाँ पर पीएचडी कर, पीएचडी लिख दीजिए, है ना। तो पीएचडी यहाँ पर कर, जो भी जिसने करा होगा वो पीएचडी डाल सकते हैं। सेम ही चीजें करनी है, ज्यादा कुछ नहीं है।
यहाँ पर बोला गया है कि अन्य अतिरिक्त महत्वपूर्ण अर्हताएं, आपके अंदर और कौन-कौन सी अर्हताएं हैं जो आपने करा है। जैसे मान लीजिए किसी ने किसी पर रिसर्च पेपर लिखा है, ठीक है, आपने पीएचडी करी है तो पीएचडी करने के बाद आपने कोई रिसर्च पेपर करा है तो वो चीज़ आप डाल सकते हैं, ठीक है। किसी स्पोर्ट्स में मान लो ले, आगे, आगे लेवल तक गए हैं तो वो चीज़ मेंशन कर सकते हैं। तो जो भी एक ऐसा, जो भी ऐसी चीज़ जो कि राज्य के स्तर पर आपने, राज्य के स्तर पर आपने हासिल किया है वो चीज़ आप यहाँ पर लिख सकते हैं। समझ में आ गया? तो ये आपकी अतिरिक्त अर्हताओं में आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी क्या है, मूल चीजें हो गई यहाँ पर। अब क्या जो आगे जो फॉर्म जाएगा आपका, यहाँ पर पूछा गया है जो आपका ट्वेंटियथ पॉइंट है, ट्वेंटियथ पॉइंट में बोला है कि विज्ञापन अनुसार वांछित अनुभव यदि मांगा गया है तो उसका विवरण यहाँ पर अंकित करें, ठीक है। तो क्या बोला गया है, यह सुनिश्चित किया जावे कि अनुभव प्रमाण पत्र जारीकर्ता संस्थान में जावा क्रमांक जारी करने की तिथि और तालिका में अंकित समस्त जानकारी उल्लेखित हो, ठीक है। तो इस तरीके से अगर कहीं पे आपका कोई एक्सपीरियंस रहा है का, कार्य करने का तो वो एक्सपीरियंस मेंशन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप सीधे यहाँ पर क्या लिखेंगे, सीधे क्या लिखेंगे, लागू नहीं, ठीक है, लागू नहीं है, नॉट एप्लीकेबल लिख देंगे। और बाकी डिब्बों पे आप ऐसा डैश मार सकते हैं, है ना, ये आप बाकी पे डैश कर दिए जिसपे कोई यहाँ पर क्या है कि फॉर्म में कुछ अन्यत्र चीजें ना लिखी गई हो, है ना। तो इस तरीके से आप इसको फुलफिल करेंगे, ठीक है। लागू नहीं लिखेंगे अगर आप में इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो लागू नहीं लिखने के बाद यहाँ पे आप जितने भी आपके क्या यहाँ पर जो बॉक्सेस बने हुए हैं उन बॉक्स पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसा डैश का निशान लगा देंगे जिससे कोई और क्या है कुछ भी चीजें ना लिख पाए आपके फॉर्म में, ठीक है। फिर इक्कीसवां पॉइंट जो आपका लिखा है, इक्कीसवां पॉइंट क्या बोला है कि यदि आप मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत शासकीय, अर्धशासकीय और अशासकीय पद पर सेवारत हैं तो उसका विवरण दें, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी की जॉब लगी हुई है, है ना, जैसे कोई मान लीजिए पटवारी बना हुआ है या फिर कोई नायब तहसीलदार है, किसी भी पद पर है मान लीजिए, चाहे वो शासकीय हो चाहे अशासकीय हो, चाहे वो कैसा हो, यहाँ पे अर्धशासकीय हो, जितना कुछ भी है वो चीज आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर लिख सकते हैं। समझ में आया? यहाँ पे लिख सकते हैं। और अगर मान लीजिए नहीं है तो यहाँ पर भी आपको क्या लिखना है, यहाँ पर भी आपको लागू नहीं लिखकर, लागू नहीं लिखकर या तो आप ऐसा क्रॉस कर दीजिए, है ना, और ऐसा क्रॉस नहीं करना है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर पूरे डैश, डैश का निशान लगा सकते हैं, ठीक है। सिंपल सा लागू नहीं लिखकर आप ऐसा डैश कर दीजिए तो ये चीजें आपको क्या हो जाएंगी, यहाँ पर मेंशन हो जाएंगी। समझ में आया इतनी चीजें। फिर अगला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कि अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर 22 पॉइंट जो है, 22 पॉइंट क्या है कि यदि आप अन्य किसी संस्थान विभाग किसी पद पर मध्य प्रदेश शासन को छोड़ की सेवा को छोड़कर सेवारत हैं तो इसका विवरण अंकित करें। कि मान लीजिए कोई कोई होता है जो मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत किसी भी दूसरे विभाग पर क्या है कुछ जॉब कर रहे हैं तो वहां पर अपना क्या है ये विवरण दे सकते हैं कि कौन से पद पर हैं, कौन से पद पर ये कार्य कर रहे हैं, उसका संस्थान या फर्म कौन सी है। तो उस तरीके की जो जो भी जानकारी यहाँ पर पूछी गई है कि आपको कितना वेतन मिल रहा है, क्या क्या चीज़ें वहाँ पर होती हैं, जो जो यहाँ पे आपको मेंशन है वो चीज़ आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी ये चीज़ें हो जाएंगी, तो ये वाला पॉइंट भी आपका क्लियर हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे एक कुछ चीज़ें आती हैं कि यदि आप आयु सीमा में छूट चाहते हैं तो छूट का आधार और विज्ञापन में संवर्धित संदर्भित कंडिका का स्पष्टता उल्लेख करें, ठीक है। तो यहाँ पर तो कुछ है नहीं <clears throat> तो वो चीज़ आप छोड़ देंगे। फिर 24 पॉइंट है कि क्या आप भारत के नागरिक हैं, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, हाँ पे नॉर्मल सा टिक लगाएंगे और यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, हाँ लिख देंगे, है ना, दोनों चीजें कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप क्या कर दिए, हाँ का टिक लगा दिए और यहाँ पे आप हाँ लिख दिए। दूसरा पॉइंट है कि यदि आप भारत का भारत के नागरिक नहीं हैं तो क्या आपने भारत सरकार से पात्रता का घोषणा पत्र प्राप्त किया है, तो यहाँ पे आपको हाँ या नहीं पर कुछ टिक नहीं करना है, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा लागू नहीं, ठीक है। मतलब ये क्या है कि आप पर लागू नहीं हो रहा है तो लागू नहीं लिख दीजिएगा। फिर क्या आप विवाहित हैं, अगर विवाहित है तो हाँ लिखिए, विवाहित नहीं है तो आप नहीं लिखकर, ठीक है, नहीं लिख दीजिएगा वहां पर, और नहीं पे टिक लगा के यहाँ पर आप नहीं मेंशन कर दीजिएगा। समझ में आया, ये चीजें हो गई। उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा गया है कि 25.25 हो गया, 26 में क्या बोला गया है कि क्या आप दिव्यांग श्रेणी में आते हैं, ठीक है, तो दिव्यांग दिव्यांगता में आते हैं तो हाँ लिखिएगा, दिव्यांगता में नहीं आते हैं तो नहीं लिख सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पर यह मेंशन करना होता है कि दिव्यांगता का प्रकार क्या है, कोई अस्थिबाधित है, कोई श्रवण बाधित है, कोई दृष्टिबाधित है, कोई बहुविकलांगता है, तो वो चीज आप अपने हिसाब से मेंशन करिएगा। अगर नहीं है तो यहाँ अगर जैसे मान लीजिए मान लीजिए कि यहाँ पर कोई नहीं है तो यहाँ पे आप सीधे नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, सीधे नहीं लिखेंगे और नहीं लिखने के पश्चात इन सभी में क्या लिखेंगे, लागू नहीं, है ना, लागू नहीं और लागू नहीं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर ये चीजें आप मेंशन कर सकते हैं, है ना, तो ये चीजें हो जाएंगी। और जैसे मान लीजिए कोई कोई है विकलांग, ठीक है, तो उसमें क्या कर सकते हैं कि जैसे आप दृष्टिबाधित है तो दृष्टिबाधित में टिक लगा दीजिए, दृष्टिबाधित में टिक लग जाएगा और उसका परसेंटेज बता दीजिए। तो इस तरीके से यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। और तीसरा पॉइंट जो बोला गया है कि कोई भी सक्षम प्राधिकारी द्वारा अगर जारी प्रमाण पत्र किया गया है तो यहाँ पे हाँ टिक लगाइएगा और उस चीज को क्या है, उस चीज को फॉर्म में आप क्या करेंगे, संलग्न करेंगे, जो पूरा फॉर्म की आपकी जो फाइल फाइल बनेगी, ठीक है, ये चीजें हो गई। उसके बाद यहाँ पे आपका जो 27 पॉइंट है, क्या बोला गया है कि क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं। जैसे बहुत लोग ऐसे होते हैं जो भूतपूर्व सैनिक होते हैं, तो वो आप वहां पे हाँ मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। कब से कब तक आपने क्या किया है, सर्व किया है कंट्री को, तो वो चीज़ आप समय लिखिएगा कि इतने वर्ष इतने माह इतने दिन तक मैंने सेवा सेवा दी है सेना में, तो वो चीज़ हो जाएगा। और जो चीज़ नहीं है, जैसे आप भूतपूर्व सैनिक नहीं है तो नहीं लिख के यहाँ पर सीधे लागू नहीं लिख सकते हैं।
समझ में आ गया। फिर बोला गया है 28 पॉइंट में कि किसी नियोजित खेलकूद में क्या आपने राज्य विश्वविद्यालय महाविद्यालय का प्रतिनिधित्व किया है, यदि हाँ तो विवरण दें और प्रमाण पत्र संलग्न करें। कि बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि यहाँ पर कॉलेज में स्टेट लेवल तक खेलते हैं, विद्यालय से खेलते हैं, तो उनके पास अगर कोई सर्टिफिकेट होगा कहाँ खेलकूद लेवल पे, ठीक है, स्पोर्ट्स में, तो वो चीज़ आप यहाँ पर क्या करिएगा, मेंशन करिएगा कि हाँ इस प्रतियोगिता में हमने यहाँ पर या फिर इस खेल में हमने ये चीज़ किया है, स्टेट लेवल तक खेल, स्टेट लेवल पे खेला है या विश्वविद्यालय लेवल पे खेला है, वो चीज़ मेंशन करके आप उसका सर्टिफिकेट, आप उसका सर्टिफिकेट क्या करेंगे, मेंशन करेंगे। फिर अगला, अगला यहाँ पर 29 जो पॉइंट है, 29 पॉइंट में देखिएगा क्या बोला है कि राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी, अब क्या होता है कि राष्ट्रीय कैडेट कोर में जो एनसीसी में सर्टिफिकेट आपको प्राप्त होता है वो सर्टिफिकेट मेंशन कर सकते हैं। तो भाग लिया हो तो उसका विवरण दे, उत्तीर्ण किए गए प्रमाण पत्र और पद का उल्लेख करें। यहाँ पे आपको ए सर्टिफिकेट मिलता है, बी सर्टिफिकेट मिलता है, सी सर्टिफिकेट मिलता है, जो भी सर्टिफिकेट आपको मिला हो वो सर्टिफिकेट क्या करेंगे आप मेंशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे कि जैसे मान लो आपको सी सर्टिफिकेट मिला, ठीक है, तो वो सर्टिफिकेट आप यहाँ पे डालिएगा और उसके बाद उसका जो सर्टिफिकेट होगा वो आपको क्या करना है, संलग्न करना है। याद रखिएगा जो भी ऐसी चीज जिसमें जिसमें बोला गया है कि आप इसका संलग्न करें वो आपको संलग्न करना आवश्यक है। फिर यहाँ पे स्टार्ट होता है जो थर्टीएथ पॉइंट है, थर्टीएथ पॉइंट में क्या बोला गया है कि क्या आपको शासकीय या अन्य सेवा में बर्खास्त किया गया है, हटाया गया है या किसी न्यायालय द्वारा अभियोजित दंडित किया गया है तो आप इसका विरुद्ध विभागीय जांच लंबित है, तो यदि हाँ तो विवरण दें, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए जिन, जिनका ये चल रहा होगा कोई केस वो लगाएंगे, अपन को तो इससे मतलब नहीं है ना। तो यहाँ पे आप सीधे क्या करेंगे, यहाँ पे आप सीधे लागू नहीं लिख देंगे, है ना, लागू नहीं, लागू नहीं मेंशन कर देंगे, सर डैश डैश करके इसको कंप्लीट कर दीजिएगा, है ना। जो चीज आप पे लागू नहीं होती है वो चीज आपको याद से क्या है वहां पर आपको लागू नहीं लिखना है, समझ में आया, ये चीजें हो गई। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्या बोला गया है थर्टीएथ पॉइंट पे, थर्टी वन पॉइंट पे कि क्या संघ या राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा किसी परीक्षा चयन से वंचित किया गया हो तो विवरण दे, विवरण दें। तो ऐसा तो कुछ हुआ नहीं है, तो यहाँ पर भी आपको क्या लिखना है, यहाँ पर भी आपको लागू नहीं लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अपन लास्ट पेज पे जाते हैं, है ना। लास्ट पेज में क्या बोला गया है कि क्या आप माननीय उच्च न्यायालय, क्या आप माननीय उच्च न्यायालय में निर्णय के तहत परीक्षा या साक्षात्कार में सम्मिलित किए गए हैं। तो जैसे मान लीजिए क्या है कि कुछ बच्चे जो न्यायालय पे, न्यायालय पे क्या करते हैं, अपनी अपील दर्ज करके यहाँ पर मुख्य परीक्षा देते हैं, उनके लिए ये चीज़ रहता है। बाकी यहाँ पर अगर आप डायरेक्ट आए हैं कोई इसमें वो परेशानी नहीं है, तो यहाँ पे आप सीधे नहीं लिख के और यहाँ पे आप नहीं मेंशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। तो यह वो चीज़ है। और मान लीजिए कोई याचिका है तो वो याचिका क्रमांक जिनके जो चीज़ें रहती हैं, जो लोग ऐसा इसमें मतलब वो फॉर्म भर रहे होंगे याचिका के अधीन, तो वो चीज़ यहाँ पे आप मेंशन करेंगे कि किस खंडपीठ से था, जबलपुर, ग्वालियर या इंदौर, जिस भी खंडपीठ में उनका जो फॉर्म लगा होगा या केस लगा होगा उसका वो मेंशन करेंगे। आपको इसमें यहाँ पर लागू नहीं लिखना है और ठीक है, बाकियों में डैश कर दीजिएगा। उसके बाद आता है आपका थर्टीएथ नंबर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार इंटरव्यू पूरा का पूरा इसी चीज़ में ही चला जाता है। ठीक है, आपका जैसे इंटरव्यू 20 से 25 मिनट का चला, तो ये जो वाला पॉइंट होगा 33 पॉइंट जो होगा, इस 33 पॉइंट में हो सकता है कि आपका पूरा का पूरा इंटरव्यू इसमें चला जाए, है ना, या पूरा का पूरा इंटरव्यू इसी पर ही आधारित हो। तो क्या बोला गया है कि आप अपने संबंध में यदि कोई विशेष जानकारी जो आपके चयन में सहायक हो, ठीक है, जैसे अभिरुचियों, प्रकाशनों आदि का संबंध देना चाहें तो संक्षेप में अंकित करें। ठीक है, तो यहां पर क्या बोला गया है, यहां पर एक चीज याद रखिएगा कि ऐसी कोई हॉबी, यहां पे कुल मिला के हॉबी लिखनी है, है ना, हॉबी ही लिखनी है, लेकिन ऐसी हॉबी जो आपके चयन में सहायक हो, क्योंकि स्पेशल मेंशन किया गया है कि आपके चयन में सहायक हो। अब बहुत सारे लोग कुछ ऐसी हॉबी लिख देते हैं जो आपके चयन के लिए सहायक ही नहीं है, तो वहां पे आपको ऐसी हॉबी लिखनी है जो आप बता सके उनको कि हाँ ये इस प्रकार से चयन में सहायक है। क्योंकि जब भी आप ऐसी कोई हॉबी मेंशन करते हैं, उस हॉबी में क्या होता है कि वो लोग सीधे आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछते हैं कि इसमें तो ये लिखा है कि भैया ये चयन में किस प्रकार से सहायक है, है ना, तो वो चीज़ बहुत जरूरी है। और जो दूसरा क्वेश्चन अराइज होता है कि जैसे आप मान ले कोई अधिकारी हैं, तो ये जो आपकी हॉबी है जो आप खाली समय में कर रहे हैं, वो चीज़ आपके कार्य में किस तरीके से सहभागिता देती है, या आपके काम करने में या आपके मैनेजमेंट, काम करने के मैनेजमेंट में किस प्रकार से सहायक है, वो पूरी चीज़ें आपसे इसमें बहुत सारे क्वेश्चन अराइज होते हैं। तो वो चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि इसमें आपको वैसे ही हॉबी मेंशन करनी है, कुछ भी आप गलत हॉबी मत लिखिएगा, क्योंकि यहाँ पे फंसने का चांस बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा होता है और पूरा का पूरा इंटरव्यू जो होता है वो खराब हो जाता है। ठीक है, तो ये आपके ऊपर है कि आप किस चीज़ पे आप आपको बैठ के सोचिए, आप अपने आ, मन का मंथन कीजिए कि आप किस चीज़ में क्या है आप पारंगत है, या फिर आपको क्या चीज़ अच्छा लगता है जब आप खाली समय पर होते हैं, जब आप पूरे फ्री होते हैं तो आपको क्या करना पसंद होता है, वही चीज़ आपको मेंशन करनी है। और वो चीज़ क्या हो, वो चीज़ आप रिलेट कर पा रहे हो कि हाँ ये आप के क्या है चयन में सहायक हो। अब जैसे आपने किसी ने पॉइंट ये देख लिया कि चयन में सहायक है, तो वो वो हॉबी ढूंढने लगेंगे कि भैया ये चयन में कैसे आ, मतलब आपको सहायक हो जाएगी, है ना, कि यहाँ पे जो ये पॉइंट लिखा है चयन में सहायक हो, तो ये आपकी कई बार हॉबी डिसाइड कर देती है। ठीक है, तो ये आपको ये चीज़ नहीं करना है, आप सोचिएगा, आप कोई ना कोई आपकी हॉबी जरूर निकल कर आएगी कि आपको ये करना पसंद है, इस खाली समय पसंद है, किसी को ट्रैवलिंग पसंद होता है, किसी को यहाँ पे डायरी लिखना पसंद होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जिससे क्या होता है, जैसे डायरी लिखने वाले जो होते हैं उनके मन में क्या होता है, रचनात्मक रचनात्मक कार्य आते हैं, कुछ ऐसे विचार आते हैं जिससे वो कार्य को किसी अच्छे तरीके से कर सके। तो ये डायरेक्ट रिलेट करते हैं कि अधिकारी बनने के बाद हम ये काम क्या कर सकते हैं, अच्छे से कर सकते हैं, हम उसको सोच विचार कर सकते हैं। तो ऐसे कुछ हॉबी रहती हैं जो आपके क्या हो चयन में सहायक होती है।
ठीक है। उसके बाद लास्ट में आपका ये घोषणा पत्र होगा, जिसमें क्या रहेगा कि मैं ये घोषणा करता हूं कि जो ये मेरा ज्ञान और विश्वास है, जो भी ये जानकारी मेरे पत्रक में दी हुई है या इस फॉर्म में मैंने भरी है, ये पूर्ण रूप से क्या है, सावधानी पूर्वक भरी है। और क्या है यहाँ पर जो भी अगर मान लीजिए इसमें कुछ गलत जानकारी दी होती है या मैंने कोई भ्रामक जानकारी दी है, तो इसका क्या है, इसका मेरे ऊपर भी, मेरे ऊपर ही अफेक्ट पड़ेगा, पूरा का पूरा जिम्मेदारी जो रहेगी वो मेरी रहेगी। समझ में आया? तो ये चीज रही आपके। यहाँ पे आप जिस दिन फॉर्म सबमिट करने जाएं उस दिन का दिनांक डाल सकते हैं। स्थान आप वही लिखिएगा जिस स्थान पर आप आपका वास्तविक पता है, आपका जो आपका जो डाक पता है या फिर आपका स्थायी पता है, यहाँ पे आप वो चीज मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीजें हो जाएंगी, आप यहाँ पे दिनांक लिखिएगा, यहाँ पे स्थान लिखिएगा, फिर उम्मीदवार का हस्ताक्षर यहाँ पे अपना साइन करेंगे और यहाँ पे उम्मीदवार का नाम, मतलब यहाँ अपना नाम लिख देंगे जो भी आपका नाम होगा। समझ में आया? तो इस तरीके से आपका पूरा का पूरा DAF form भराया जाएगा। समझ में आया? और ये जो नीचे दिया गया है कि कार्यालयीन उपयोग के लिए, तो ये आपके उपयोग का नहीं है, इसके नीचे आप फॉर्म मत भरिएगा, है ना, ये क्योंकि यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया है कि कार्यालयीन उपयोग हेतु, तो इसके नीचे का फॉर्म आपके उपयोग के लिए नहीं है, यहाँ पर आप गलती से भी कुछ चीजें मत लिखिएगा, ठीक है। तो ये चीजें जितनी भी सावधानी चीजें हैं वो आपको बता दी गई है। जो दूसरा पॉइंट था, पहली चीज जो मैंने बोला था कि उम्मीदवार का जो हस्ताक्षर है, है ना, उम्मीदवार का जो हस्ताक्षर है वो यहाँ पर जो हस्ताक्षर किया गया है वो यहाँ पर भी हस्ताक्षर जो आप फोटोकॉपी कराने के बाद ही करिएगा, ठीक है। दोनों जगह साइन आपको सीधे रॉ फॉर्म में डायरेक्ट करना है, आपके यहाँ पर हस्ताक्षर की फोटोकॉपी नहीं लगेगी, समझ गए ना। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा, बहुत बार फॉर्म भरते भरते क्या होती है, गलतियां हो जाती हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखने जरूरी बात है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका व्यक्तिगत विवरण पत्रक जो है वो पूरा भराया जाएगा, उसमें क्या-क्या चीजें हैं आपको बता दी गई हैं, ठीक है। अब बात ये आती है कि जैसे मैंने आपको शुरू में ही बोला था कि कैसे डीएएफ जो होता है, डीएएफ का जो फॉर्म होता है वो आपका 50 से 60% जो इंटरव्यू रहता है वो डिसाइड कर देता है। तो इस DAF form से कौन-कौन से क्वेश्चन अराइज होते हैं ये चीज हम डिस्कस कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चन बनेंगे, या इंटरव्यूअर के द्वारा जो भी पुराने इंटरव्यू हुए हैं वो उन लोगों के जो कौन, मतलब एक्सपीरियंस रहा है वो बताया गया है, वो साझा किया गया है कि उनसे कौन-कौन से क्वेश्चन डीएएफ से डायरेक्ट पूछे गए हैं, वो चीज हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे ये फॉर्म हुआ, ठीक है, तो आवेदन क्रमांक अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ये जो आपका डीएएफ फॉर्म होगा ये 5 प्रतियां क्यों मंगाई गई है, तो कई बार क्या होगा, जितने भी इंटरव्यूअर रहते हैं, जैसे 4 हुए, 4 का पैनल हुआ, 3 का पैनल हुआ या 5 का पैनल हुआ, उन सभी के पास आपका ये DAF form ही रहता है, ठीक है। बाकी अन्य कोई भी फॉर्म आपको उनके सामने नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप अपनी फाइल तो लेकर जाएंगे ही और फाइल आपके पास रहेगी, कई बार वो फाइल ले लेते हैं, कई बार नहीं लेते हैं, लेकिन डीएएफ का जो फॉर्म रहेगा वो उनके ही पास रहता है और उसी से ही देखकर क्या करते हैं, उससे आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं।
समझ में आई इतनी चीजें? तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आपका DAF form उनके पास रहेगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो जो भी पॉइंट आप भरें आप सोच समझ कर ही भरें, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे आवेदन क्रमांक हो गया। अब क्या होता है कि कई बार बहुत ऐसे रैंडम क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे कई बार बैठे बैठे उन्होंने पूछ लिया कि चलिए बताइए आपका मुख्य परीक्षा का रोल रोल नंबर क्या है। तो बहुत सारे बच्चों को यही याद नहीं रहता कि रोल नंबर क्या है, है ना। तो ये वाले प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो आपको रोल नंबर आपका याद होना चाहिए, है ना, कि आपने क्या रोल नंबर क्या रोल नंबर लिखा है। तो आपका मुख्य परीक्षा, क्योंकि आप ये परीक्षा पास करके आए हैं और ये रोल नंबर, ये जो रोल नंबर है मुख्य परीक्षा का, आपको बहुत बेसब्री से इंतजार होता है कि ये एक जो पीडीएफ जारी की जाएगी लोक सेवा आयोग के द्वारा, उस पीडीएफ में ये रोल नंबर दिख जाए, है ना। तो क्यूरियोसिटी इतनी ज्यादा होती है उस रोल नंबर के लिए कि वो आपको कहीं ना कहीं मिल जाए जरूरी है, है ना। तो इसलिए इस रोल नंबर के लिए क्या है, आपको याद होना चाहिए। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछे गए हैं कि आपका रोल नंबर क्या है, है ना। उसके बाद क्या है आपका विज्ञापन दिनांक, है ना, परीक्षा का नाम, ठीक है। तो ये चीज आपको पूछ ली जाती है कि कौन सी परीक्षा बैठे, तो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है। पर जहां से आपके क्वेश्चन बनना चालू होते हैं वो क्वेश्चन यहां से है कि जैसे मान लीजिए क्या पूछा कि आवेदक का नाम। अब जैसे मान लीजिए किसी का नाम बहुत रोचक होता है, ठीक है, किसी का नाम राम हुआ, है ना, तो राम भगवान से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो वो पूरा महा रामायण में चले जाते हैं कि रामायण से कई सारे क्वेश्चन अराइज हो जाते हैं कि राम राम से रिलेटेड क्या क्या चीजें हो सकती हैं। तो इस तरीके से वो पूरी माइथोलॉजी में चले जाते हैं कि आप इससे बताइए कि रामायण में क्या हुआ था, ये क्या हुआ था, तो वहां से क्वेश्चन रिलेट हो जाते हैं। तो सबसे पहले जो भी आपका नाम होगा, ठीक है, जो भी आपका नाम होगा, जैसे आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप नाम पर नाम पर आधारित प्रश्न, ठीक है, क्या बनेगा, नाम पर आधारित प्रश्न बनते हैं। अब नाम पर आधारित प्रश्न बनेंगे तो जैसे मान लीजिए किसी का नाम रोचक हुआ, बहुत रोचक नाम हुआ, ठीक है, तो उससे क्वेश्चन बन जाते हैं कि सबसे पहले क्या होगा, आपको उस नाम का अर्थ पूछ लिया जाता है, पर्यायवाची पूछ लिया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी का नाम रोचक हुआ तो रोचक से क्या होता है, कुछ अलग सा नाम हुआ तो उससे क्या पूछेगा कि भैया इस नाम का अर्थ क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो नाम पर आधारित होगा तो पहला चीज क्या पूछ लिया जाएगा कि उस नाम का अर्थ क्या है, ठीक है। कई बार उसकी पर्यायवाची शब्द पूछ लिए जाते हैं, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि कोई नाम ऐसा हुआ, है ना, कोई अगर अलग नाम हुआ तो उस नाम से क्या क्या पूछ लिया जाता है, उस नाम से की कोई फेमस फेमस पर्सनैलिटी, ठीक है, फेमस फेमस पर्सनैलिटी से क्वेश्चन अराइज हो जाते हैं कि कोई कौन सी ऐसी फेमस पर्सनैलिटी रही है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस थी और उन्होंने किसी भी क्षेत्र पर बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया है। वैसा नाम अगर आपके नाम के साथ मेंशन कर गया तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि उस पर क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं, ठीक है। पहली चीज़ ये हो गई।
दूसरी चीज, आपके सरनेम पे भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। जैसे मेरा नाम चक्रवर्ती है, ठीक है, चक्रवर्ती सरनेम है मेरा, तो इस चक्रवर्ती सरनेम से भी क्वेश्चन पूछे गए थे, कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो वो चीज़ बहुत जरूरी होती है कि आपको अपने आपके सरनेम का मतलब भी पता होना चाहिए कि इस सरनेम का मतलब क्या होता है, प्राचीन काल से संबंध क्या रखता है। तो कई बार मेरे जो सरनेम था उससे प्राचीन काल से भी क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं, है ना। तो वो चीज़ जरूरी होती है। तो आपको नाम से आधारित जो है वो ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। उसके बाद पिता का नाम, तो सेम जैसे आपका नाम के नाम पे आधारित कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, सेम आपके पिताजी के नाम पर भी कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पिता पे आधारित जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो भी क्या होता है, इंटरव्यूअर के द्वारा पूछ लिए जाते हैं। फिर अगली चीज जो आती है जन्म दिनांक। अब जन्म दिनांक भी क्या है कि एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जैसे मान लीजिए कई बार अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं। जैसे जन्म दिनांक पे क्या क्वेश्चन बन गया कि पहला क्वेश्चन ये अराइज होता है कि इस दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए क्या हुआ कि जन्म दिनांक, ठीक है, जन्म दिनांक पे कुछ चीज आई। अब जन्म दिनांक पे क्या होता है, जन्म दिनांक पे कि आपका मान लीजिए दिनांक कब आ गया, सात अप्रैल को आ गया, ठीक है। अब इंटरव्यूअर क्या है कि इतना इतना तो याद रहता है कि भैया कौन सा दिवस कब मनाया जाता है, तो आपसे पूछ लिया कि सात अप्रैल को क्या मनाया जाता है, है ना। तो सात अप्रैल को आपको पता होना चाहिए कि भैया इस इस तारीख को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, है ना। फिर वो डब्ल्यू एच ओ पे चले जाएंगे, तो वो क्या है क्वेश्चन की एक क्या रैंक डिसाइड होती जाती है, वो क्वेश्चन की सीढ़ी पे चढ़ते ही जाते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ कब स्टैब्लिशमेंट हुआ, डब्ल्यू एच ओ क्या काम करता है, डब्ल्यू एच ओ ने इस बीमारी के लिए क्या काम किया, फिर उसको कोविड से रिलेट कर लिए कि कोविड में डब्ल्यू एच ओ ने किस प्रकार से काम किया। तो इस पे आधारित क्वेश्चन बन जाते हैं कि इस तारीख को या इस दिन को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो उस दिवस पे आधारित क्वेश्चन पूछा जाता है। समझ में आ गया। दूसरी चीज, जैसे आपका जन्म दिनांक हो गया, जन्म दिनांक के बाद जैसे मान लो आपका जो ईयर है, जैसे आपका 1995 है, ठीक है, ईयर क्या हो गया 1995 ईयर है, तो इससे भी कई बार क्वेश्चन अराइज हुए हैं। क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि उन्नीस सौ पंचानवे में उन्नीस सौ पंचानवे की उस पूरे साल की महत्वपूर्ण घटनाएं बताइए कि उन्नीस सौ पंचानवे में महत्वपूर्ण घटनाएं आपको वहां पर बतानी पड़ जाएंगी कि उन्नीस सौ पंचानवे में क्या-क्या हुआ था, ठीक है। तो ये चीजें आपसे पूछ लिया जाएगा जन्म दिनांक से, समझ में आया। फिर जन्म दिनांक के पश्चात बाद हम आगे जाएंगे, यहाँ पे आपका क्या हो गया, एक सेकेंड, जन्म दिनांक से हो गया है ना। जन्म दिनांक के पश्चात क्या हो गया, दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो होता है क्या, जन्म स्थान, ठीक है। तो आप जिस जगह से बिलोंग करते हैं, सबसे पहली चीज जिस जगह से बिलोंग करते हैं उस जगह का नाम किसके आधार पर पड़ा या उसका प्राचीन काल में क्या संबंध था। जैसे कुछ लोग क्या होते हैं, कुछ लोग ऐसी सिटी से आए हैं, जैसे मान लीजिए कि कुछ लोग अमरकंटक से हो गए या कुछ लोग पचमढ़ी से हो गए, कुछ भोपाल से हो गए, तो बहुत सारे अलग अलग सभी मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों से आते हैं। तो आपका उस क्षेत्र में प्राचीन काल से क्या संबंध था उसके उस पर निर्धारित पूरे क्वेश्चन। तो सबसे जो महत्वपूर्ण होता है इंटरव्यूअर का कि आप किस जगह से आ रहे हैं, तो जिस जगह से आ रहे हैं क्या आपको उसकी जानकारी पता है, वहां पे कौन सी जनजाति रहती है, कौन सा लोक नृत्य होता है, कौन सा नृत्य किया जाता है। तो जो भी स्पेशलिटी होगी, मतलब आप अपने जिले से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं, जितने भी प्रश्न हैं वो सभी तैयार करके जाएंगे, क्योंकि ये क्या होता है, इस पे क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं कि आप किस जिले से बिलोंग करते हैं। समझ में आया? तो ये चीजें हो जाएंगी। तो जिले पे आधारित क्वेश्चन आपको पूरा तैयार करना है, अपना जिला पूरा रेडी करना है। जिले के साथ साथ जो मध्य प्रदेश की जो भी जो भी क्वेश्चन होंगे उस पर आधारित आपको प्रश्न पूछना है, ए, मतलब तैयार करना है। इतिहास से संबंधित जितने भी प्रश्न होंगे वो रेडी करना है। किस ज्योग्राफिक लोकेशन में है, वहाँ पे कौन सी फसल होती है वो पूरा तैयार करना है। वहाँ के कोई फेमस पर्सनालिटी, जैसे मान लीजिए कोई पॉलिटिक्स से संबंधित या कोई वहाँ से कोई सीएम बन के आया हो तो उनके बारे में जानकारी, जो भी फेमस पर्सनालिटी आपके जिले से आई है उसके बारे में आपको जानकारी पता होना चाहिए। तो जो आपको जो सबसे ज़्यादा तैयारी करनी है वो आपको जन्म स्थान पर ही आधारित तैयारी करने की आवश्यकता है कि जिस स्थान से आप आए हैं। समझ में आया इतनी चीजें? ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं आगे कि यहाँ पर जो और क्वेश्चन बनेंगे, जैसे आपका पता, ठीक है, पता से क्वेश्चन बनते हैं कि आपके गांव का नाम, गांव, इस गांव का नाम क्या पड़ा, आप किस तहसील से आते हैं। फिर जो क्वेश्चन बनता है कि कई बार ये भी प्रश्न पूछा गया है कि जैसे मान लीजिए कोई पिन कोड हुआ, मान लीजिए पिन कोड हो गया four eight four zero zero one, ठीक है, ये पिन कोड हो गया। तो इस पिन कोड पे भी क्वेश्चन बने हैं कि ये जो पिन कोड है ये छह डिजिट का पिन कोड होता है, है ना। अब ये छह डिजिट का ही क्यों होता है, तो कई बार ऐसे प्रश्न भी बन जाते हैं कि छह डिजिट का क्यों होता है, और इसमें हर एक डिजिट का, हर एक डिजिट का महत्व क्या है, ये जो डिजिट है ये डिजिट किस आधार पर डिवाइड है, या हम कैसे पता लगाते हैं कि ये पिन कोड में ये डिजिट का महत्व क्या है, चार जो डिजिट है उसका क्या मतलब है कि ये चार ही क्यों है या आठ क्यों है, ये किस हिसाब से डिवाइड किया गया है, इस पर भी बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं। मतलब आप क्या है कि आप सोच भी नहीं सकते कि क्वेश्चन कहां से निकल कर आ जाए, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखिएगा कि आपको हर एक चीज डीएएफ से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं आपको बनने चाहिए। फिर स्थायी पता का मैंने बता ही दिया आपको, मूल निवास स्थान का हो गया, आपको अपना आधार कार्ड नंबर याद होना चाहिए, ठीक है। तो डीएएफ में अगर आप आधार कार्ड भरे हैं तो आपसे आधार कार्ड भी पूछा जा सकता है कि आपका आधार कार्ड का नंबर क्या है। मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर तो चलिए आपको याद ही रहेगा, दूसरा नंबर भी आप याद कर लीजिएगा। जैसे कुछ लोग दो नंबर लिख देते हैं, पहला नंबर याद है तो दूसरा नंबर भी आप याद कर लीजिएगा। मतलब कोई भी ऐसा क्या हो कि आपके इंटरव्यू को खराब ना करे, ऐसी कोई भी आशंका ना हो। फिर जो आप, आपका जो इंपॉर्टेंट है ये है आपका क्या, शैक्षणिक अर्हता।
ठीक है। अब अगला जो प्रश्न बनेगा, जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं वो यहाँ से बनते हैं कि आपका, चलो ठीक है, यहाँ पे आपका पूछा जाएगा कि कौन कौन से कहाँ कहाँ से कब किया है, वो तो ईयर तो चलिए ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन अराइज होते हैं वो अराइज होते हैं कहाँ कहाँ से कि आपने किस फील्ड से किया है। सबसे पहले ग्रेजुएशन, कि आपने जैसे कोई इंजीनियर है तो आपको उनको ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट पूछ लिए जाएंगे कि ये ग्रेजुएशन आपको आता है कि नहीं। जैसे कोई सिविल इंजीनियर है तो सिविल इंजीनियर से पूछा जाएगा कि फाउंडेशन कैसे बनता है, ठीक है, फुटिंग कैसे, फुटिंग का कैसे उपयोग होता है, जो भी चीज़ें आप मान लीजिए आपका पूछ लिया फ्लाईओवर का डिज़ाइन बता दीजिए कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, टाइप्स ऑफ ब्रिजेस पूछ लेगा, टाइप्स ऑफ डैम पूछ लेगा, तो जितने भी कैंटिलीवर ब्रिज क्या होता है, ठीक है, डैम कितने प्रकार के होते हैं, वो जितने भी क्वेश्चन है सिविल इंजीनियर से रिलेटेड वो क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएंगे। तो जिस भी सब्जेक्ट से आपने स्नातक किया है उसके सारे प्रश्न आपको बनना चाहिए, क्योंकि कई बार ये प्रश्न आपको देखने को मिल जाते हैं। और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आपने चार साल या तीन साल का ग्रेजुएशन किया है तो आपको आता क्या है, आपने कितना गेन किया है, वो चीज पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या है कि आपको अपनी संस्था का, जैसे आपने जिस स्कूल से पढ़ा है उसके बारे में जानकारी, ठीक है, जहां से हाई स्कूल हायर सेकेंडरी किया उसके बारे में जानकारी, और जो भी आपका कॉलेज रहा है, जो भी आपका कॉलेज का नाम रहा है, उस कॉलेज से रिलेटेड आपको प्रश्न पूछे जाएंगे, है ना। तो ये चीजें पूछे, प्रश्न पूछा जा सकता है। फिर आपने पीएचडी किया है तो पीएचडी में क्या किया है आपने, है ना, पीएचडी में किससे किया है, तो उस पर बहुत ज्यादा डीप क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि आपने पीएचडी तो कर ली लेकिन आपको नॉलेज है कि नहीं, तो इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये मान लीजिए आपका जो एकेडमिक्स रहेगा, एकेडमिक्स में बेसिकली आप ये मान लीजिए कि जो स्नातक रहेगा, स्नातक से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कई बार इंटरव्यू इसी के इर्द गिर्द भी घूम जाता है, है ना। फिर मान लीजिए आपने कोई ने स्पेशल मेंशन कर दिया, है ना, स्पेशल मेंशन किया है, कोई अन्य वांछिक अर्हताएं हैं, तो उस पर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं कि आपने ये एक्स्ट्रा किया, क्योंकि वो एक्स्ट्रा दिखता है, क्योंकि इन जनरल अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोग क्या है स्नातक ही करके आते हैं। पर अगर किसी ने क्या किया यहाँ पर एमएससी या एमए किया है, किसी ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो पोस्ट ग्रेजुएशन से क्वेश्चन बनेंगे। आपकी जितनी ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस होगा या जितनी ज़्यादा आपकी डिग्रियां होंगी, क्वेश्चन लास्ट डिग्री पे ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो किसी ने अगर पीएचडी किया है तो पीएचडी पे पूरा इंटरव्यू चलेगा, किसी ने अगर आपका एमए ये पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो पोस्ट ग्रेजुएशन से क्वेश्चन चलेंगे, और किसी की मैक्सिमम जो पढ़ाई है वो अगर स्नातक पे ही रुक गई है तो उसके क्वेश्चन स्नातक पर ही चलेंगे। समझ में आया? ये हो गया। फिर जो आपको आगे पूछा गया है कि आप किस फील्ड पे काम कर रहे हैं, तो ये इनको भी बहुत ज़्यादा क्या होता है कि ये वाले इंटरव्यू करने वाले जो मान लो कहीं पे जॉब कर रहे हैं या फिर कोई मध्य प्रदेश शासन में ही है, कोई नायब तहसीलदार है, अपनी पोस्ट अपग्रेड करने के लिए mppsc की तैयारी कर रहा है, तो उनके लिए भी mppsc क्या होता है कि उनके पोस्ट से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछता है कि चलिए आप नायब तहसीलदार हैं या आप जो भी पद पर हैं तो आपने इस चैलेंज को कैसे कैसे पूर्ण किया, या फिर ये कोई काम आया इसको कैसे किया जाता है, कोई सा मान लीजिए क्या है कोई पीनल कोड बना है, कोई कोड बना है, तो उस पर आधारित क्वेश्चन बनेंगे कि आपको क्या जानकारी है, आप फील्ड वर्क पे उतरे हैं तो आपको फील्ड का काम आता है कि नहीं आता है, तो उसके इर्द गिर्द ही पूरा का पूरा इंटरव्यू उनका चलता है। अगर उनको वो एक्सपीरियंस अच्छा लगा कि हाँ इनने काम बहुत अच्छे से किया है, तो वो फिर इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स मिलने के चांस रहते हैं।
ठीक है, तो ये उनके लिए हो जाएगा। उसके बाद हम आगे बात करते हैं, आगे क्या आएगा आपका, आगे यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपने स्पोर्ट्स में क्या किया है, ठीक है, अगर आपने कोई सा स्पोर्ट्स डाला है तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा कि ये स्पोर्ट कैसे खेला जाता है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, उसकी जो भी टेक्निकलिटीज होंगी वो पूरे स्पोर्ट्स की आपसे पूछ लिए जाएंगे कि क्या आप स्पोर्ट्स में आपने किया है या आपने गेम खेला है तो आपने सही में खेला है कि आपको आता है कि नहीं आता। जैसे मान लीजिए आपने बैडमिंटन खेला है तो बैडमिंटन कोर्ट का साइज पूछ लेंगे, ठीक है, उसके पूरे रूल्स पूछ लेंगे, तो वो चीज़ आपको आना चाहिए। तो ऐसे क्या है कि आप बेमतलब का क्या है कि आप मत लिख दीजिएगा कि आपने ये गेम खेला है कि मजाक मस्ती में आपने लिख दिया हो और वो आपको क्या है आपके लिए घातक साबित हो। फिर एनसीसी का जो आपका सर्टिफिकेट रहेगा तो एनसीसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि कैसा डिसिप्लिन आपका चेक करेंगे कि आपके अंदर डिसिप्लिन है कि नहीं है, तो ये चीज़ आपसे प्रश्न पूछ लिया जाएगा। उसके बाद जो रहता है यहाँ पर, यहाँ पे जो हॉबीज है, ठीक है, तो हॉबी की चीज़ें मैंने आपको पहले बताई ही थी कि हॉबी आपका इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आप उस पर, क्योंकि आपको उसमें इंटरेस्ट है और कुछ चीज़ें जब इंटरेस्ट होती है ना तो उसमें क्या होता है कि आपको उतनी तैयारी करने की आवश्यकता नहीं होती, वो जो आंसर होता है वो आपके अंदर से ही निकल कर आता है। और जब भी यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेक हो जाता है कि ये फेक हॉबी है या रियल हॉबी है, तो यहाँ पे आपका ये पता चल जाता है कि आप कैसे व्यक्ति हैं, आप क्या करते हैं, आप फेक फेक पर्सनैलिटी है आपकी या रियल पर्सनैलिटी है, ये आपकी हॉबी से चेक हो जाता है। तो आप हॉबी का वाला जो पोर्शन है वो आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा कि आपको सच में वो चीज़ करना पसंद है या आपने फेक ही लिखा है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा पर्सनैलिटी चेक के लिए क्वेश्चन रहता है, तो आपको यहाँ पर हॉबी लिखने की बहुत सोच समझ की आवश्यकता है कि यहाँ पे क्या चीज़ें आपके लिए सही रहेंगी। समझ में आ गया? तो ये पूरा का पूरा डीएएफ का एनालिसिस हो जाएगा। आपको इस तरीके से आपका डीएएफ रेडी करना है, कैसे फॉर्म भरना है वो मैंने आपको बता दिया, और डीएएफ से क्या-क्या क्वेश्चन अराइज होते हैं वो चीज़ें आपको यहाँ पर पूरी बता दी गई हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान से भरिए, डीएएफ अच्छे से करिए, क्योंकि आपका ये बहुत ही महत्वपूर्ण पल है। आप बस इंटरव्यू क्रैक करिए और इंटरव्यू क्रैक करने के पश्चात आप जल्द ही ऑफिसर बनने चाहते हैं। ये आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो इसमें किसी भी गलती की गुंजाइश आप मत रखिएगा, ठीक है। चलते मिलते हैं, इंटरव्यू की तैयारी हम आगे बढ़ाते रहेंगे, ऐसे ही महत्वपूर्ण लेक्चर आपके सामने लाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।